ओम गणा नाम्त्वा गणपतिम्हवामहे निधी नाम्त्वा निधी पतिम्हवामहे त्रिया नाम्त्वा त्रिया पतिम्हवामहे बशो मामा आह मजानि गरभधामा द्वामा आशी गरभधाम ओम शांति है शांति है शांति है ओम क्या इस सत्र में उपस्तित सभी मतरशक्ति, विद्वत्सक्ति जनो आप सभी लोगों को वेद्शंस्तान की ओर से अभिवादन है और आज व्याक्ष्यात्र के रूप में जो हमारे वीचे उपस्तित हैं डाक्टर्श ससित्य वारी म्याडम जी है उनका अभिवादन है मैं मैडम जी से निवेदन करूँगा कि थोड़ा सा बढ़िया परिचे मैडम जी का आपके बढ़िया शब्द में तो मुझे आतंकित कर दिया थोड़ा सा और उस्था पुर्ण वेज संथान के वार्शी कुट्सव के रूप में मनाई जाने वाली इस विद्यादंद विदेहिश जी की जैनती के अवसर पर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ यहां हम एकत्रित हुए हैं डॉक्टर शशी तिवारी जी के व्याख्यान को सुनने के लिए डॉक्टर शशी तिवारी जी इलहबाद से है उनका शिक्षा वही से पूरी हुई और तदुप्रांत ये जो हैं दिल्ली में आई हैं दिल्ली विश्वित्याले के मेत्रई कॉले से इन्होंने अध्यापन प्रारंब किया जितना मैं जानती हूँ ये अध्यापन करते करते इतने श्रम पूर्वक अध्यान और अध्यापन में लगी नहीं कि जो हमारा वेद में कहना है स्वाध्यायात्मा प्रमदह वो उन्होंने वाकई में साक्षात कर दिया इसमें कोई संदहे नहीं है आगे बढ़ती रही बढ़ती रही जैसे इनका परिवार है वैसे ही ये भी आगे बढ़ी इनके दो पुत्र हैं जो अमेरिका में है और इस तरह इनका अमेरिका जाना विदेशों में जाना भी चलता रहा और वहाँ से ये Waves, Wider Association of Vedic Studies को भारत में लाइं और जिसने मैं कह सकती हूँ कि हमारे वेदों की studies को देश और विदेश में बहुत बढ़ाया है और ये एक संस्था है जो बहुत विश्यों पर चर्चा कर चुकी है और करने वाली भी है अनेका अनेक संगोष्थियां जो देश-विदेश में होती रही वो इस संस्था के द्वारा की गई अनेक व्याख्यान बहुत बड़े-बड़े विद्वानों के विभिन विश्यों पर इस गोष्थी में हुए और मैं ये कह सकती हूँ कि भारत में पदारपन इसका जो डॉक्टर शशी जी ने किया उसके लिए हम उसके आभारी हैं और उन्होंने विभिन पदों पर रहते हुए सचिवा ध्यक्षा और आज तो सरवे सरवा हैं इन्होंने इसको बहुत उन्नती प्रदान की है और अभी भी ये उसके साथ जोड़ी हुई हैं इनके अध्यन के विशे में और अध्यापन के विशे में मैं क्या कहूं कि वेद पर और वेद के अतिरिक्त अन्य विश्यों पर उपनिशत पर इनकी अनेक किताबे हैं नाम लेना मेरे लिए संभव नहीं, अनेक पुरसकारों से सम्मानेत हो चुकी हैं, मेरी अभिन्य सकी है, इसमें भी कोई मेरी तरफ से शंशय नहीं है, एक चीज में इनके विशे में विशेश बताना चाहूंगी, कि हम जब भी गोष्टियों में जाते रहें, डिल्ली से बाहर, और जिस तरह से अपना पन दिखाकर, यह हर सदस्य के कमरे में जाकर, उनका आराम देव, वहाँ पर ठहराव है, नहीं है, उनका खान पन, आदि सभी सुविधाओं का स्वतह ही यह आलोगन करती रही है, यह एक चरित्र की इनकी बहुत विशेष्टा है, जो बहुत कम लोगों में मुझे देखने को मिली है, तो इस तरह से मैं सोच रही थी कि कहूं कि यह तो मुद्रा राक्षस के नायक, राक्षस की भाती सभी और व्याप्त हैं, सभी और देखी जाती हैं, तो मुझे देती हूं, पर रहा नहीं गया, मैंने बोली दिया, तो यह तीश्योक्ती नहीं हैं, कि यह सर्वे सर्वा हैं, और आज सबसे बड़ी बात, इससे भी बड़ी बात, कि यह राष्ट्रपती पुरसकार से सम्मानित हैं, जो हमारे संस्कृत विभाग के लिए, वेद संथान क के लिए, हम मित्रों के लिए और सभी के लिए एक बहुती आदर देने वाला है, और गर्व महसूस करने वाला विशे है, अब मैं अधिक समय ना लेते हुए, आपको आमंतृत करती हूं, जिग्यासा वैदिक शिक्षन का आविश्यक्तत्व, विशे पर व्याख्यान देने के लिए, चरित्र, इनका जीवन व्रित्र इससे अधिक बढ़िया हो सकता है, पर मैं सोच रही हूं कि संक्षेप में मैं छोटा सा ही कह दूँ, यही परियाप्थ होगा हम लोगों के लिए, और मैं अब अपनी सखी को आमंतृत करती हूं, कि वो अपना व्याख्यान प्रा तत्व, और हाँ, एक चीज और, कि यह विशे जो इन्होंने लिया है, यह बहुत ही बढ़िया विशे है, क्योंकि आज जिस तरह से हमारी शिक्षन पद्धती चल रही है, हो सकता है कि वैदिक शिक्षन के कुछ तत्वस सुनकर समझ कर, हम अपनी शिक्षन पद्धती को सम अपहाल सकें, बहतर कर सकें, तो आएए डॉक्टर शशी तिवारी जी, हम आपका व्याख्यान सुनने के लिए बहुत इंतजार कर रहे हैं बहुत देर से, और मैं अब आमंत्रित करती हूँ, डॉक्टर शशी तिवारी जी को, आप आएं और अपना व्याक्यान इम्रत सक्षेश के साथ जर्ण Soleil working तेशा चैके जिसुम्हेरा हो मैं आभी और वस्तिटेश Пाम आधि conventions पारी स्वेलिक उर्मीलिंगी जों नम्रानिया और परेंगी हैं उन्हें के लिए इतने सुंदर शब्दों में परिचे देने के लिए मैं आभार प्रकट करती हूं तदोपरांथ मैं ये कारिक्रम स्वामी विद्यानन विदेह जी की जैनती के उपलक्ष में हो रहा है इसलिए मैं उन्हें भी अपनी प्रणाम आजली से देती हूं मेरी उनके पुत्र डॉक्टर अभैदिय जी से बहुत मेरे बहुत ज्यादा उनके प्रती मेरे हृदय में आदर रहता है और उनके सुझाओ से उनके कहने से भी थूड़ा उनसे निर्देशन से उनके प्रारामश से मैंने जो वेद्याक्या पधति ग्रंथ लिखा तो उसमें मैंने स्वामी विद्यानन विदेह की जो व्याख्या पध्धती है उस पर भी कम से कम धायतीन पेस कुछ मैटर समलित किया जिसके लिए मैं वेशन स्थान से कुछ गरंथ भी लाई थी तो मुझे आज वो याद आ रहा है कि एक आधुनिक समय में एक अलग व्याख्या पध्धती के प्रवर्तक स्वामी जी रहे है और हम लोग उन से उनकी परंपरा में थोड़ा रहके कुछ सीखे भी हैं दास जी उसका कारिश आगे बढ़ा रहे हैं प्रद्युम्न शर्मा जी आगे बढ़ा रहे हैं और हम लोग उसमें सहयोग कर रहे हैं तो इनी शब्दों के साथ मैं उन्हें बहुत-बहुत अपना अर्पित करती हूँ सभा में उपस्ति सभी भाईयों बहनों को भी मैं अपना नमस्ते और प्रणाम कहती हूँ जैसा की विशे यहां पर आपको पता ही लग गया है मेरा विशे है और इंग्लिश में है इंक्विजिटिवनेस और इंपॉर्टेंट इंडिजिव व्यादिक लर्निंग इसको थोड़ा शोटा इस पत्र में बेर खाने का प्रयास आप लोगों यह दिख रहा है स्वी अहां जी मैडम दिख रहा है इस पर डबल दिख रहा है तो इसमे मैंने यह खाने का प्रयास है कि उद्वाला में बंद करना जाती है कैसे करूंब इस ठीक है अट रहा है चलने दीजिए फिर आपके स्क्रीन करने के कोचिश करिए आपके जो परेशन स्क्रीन है उसको मैक्सिमाइज करने की कोचिश करिए चोटा करूं नहीं बढ़ा कर दिजिए यह जो बस उपर बना है मैक्सिमाइज पर क्लिक कर दिजिए बढ़ा है यह जो वाला है कि इसको क्लिक कर दो पूरा आता है आप भी देखनी रहे पुरा खुल जाए नहीं और लोग में देखनी रहे ना कोई फर्क नहीं पड़ता हम लोग आपको देख लेते हैं तो इसको आप बड़ा कर दिए नहीं वैसे काफी बड़ा है देख़ा है तो ठीक मुझे आप लोग नहीं और लोग ना दिखें उससे कोई फरक नहीं पड़ता है अच्छा ठीक है तो ये मैं इसकी प्रस्तावना के रुपे बता रही ही कि जो हमारा भारती इसाहिती है उसमें ज्ञान के अनेक परंप्राएं और इसलिए शिक्षा की और उनको पढ़ने की अनिक प्रणालिया भी आजकल चलती है और यह दो-दो स्क्रेन हो रहा है यह मुझे तो दो-दो स्क्रेन दिख रहा है ना यह आपके पावर पॉइंट में उपर स्लाइड शो पर क्लिक करिए उपर लिखाए स्लाइड शो उपर नहीं नीचे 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 भी ऑप्शन है उसका कहीं से भी कर सकते हैं उपर होम के बाद इंसर्ट फिर डिजाइन फिर ट्राजिशन एनिमेशन और फिर स्लाइड शो है उसको बंद करूं बंद करिए लुपर अब बंद करिए उपर स्लाइड शो और और राइट में रिखाए उपर ट्राइड शो पर किक करिए राइट भूं पर गवर्च नीचे अनिच्ट फिर स्लाइड शो अरब राइट में आपको डिजाइन दिख रहा प्रॉम बिगिनिंग और उसके बाद में है फ्रॉम करेंट स्लाइड पर क्लिक करिये लेफ्ट में लेफ्ट में इस पर क्लिक करिये ऐसा है शुशी जी हमें तो सारी श्लाइज नजर आ रही है नंबर वाइस अब इसको बहुत बड़ा हो रहा है अच्छा ठीक है मैं मगर आप लोगों को नहीं देख पारी तो आप मेन है ना अभी तो आपका परबचन चलेगा फिर बाद में आप इसको फिर ठीक है ठीक है देखते हैं तो मैं यह बता रही थी कि हमारे भारतिये जो साहित है उसमें अनेक शिक्षा प्रणालिया प्रचले थे और अनेक तरीके भी बताए गया जैसे पुदाहरण के तौर पर जानक इने नौव स्टेप्स बताया हैं जिनमें शुशुशा श्रवन इत् प्रणालियों में बहुत महत्तुन होता है कि जो भी शिक्षा प्रणाली होगी उसमें ग्यासा एक बहुत जबर्दस तत्व है एक शर्त की तरह है जिसके बिना शिक्षा प्रारम भी नहीं होगी जैसा क्यों हुआ क्योंकि शास्त्र जो है उनको पढ़ना एक बहुत गंबीर बात है और उनको एक प्रमबद तरीके से रखा जाता है उनके सिधानतों को तभी उनको शास्त्र कहते हैं और था कुमेंटेशन इसको कहते हैं इंगलिश में तो सब्स्त सिधानत किसी भी जैसे दर्शन है कोई यह एक दर्शन है उसके समझ सिधान तरीके से आबद करना और फिर उनको समझना है इसलिए बहुत सरल चीज़ नहीं है तो जब तक जानने की जिग्यासा नहीं है शिक्षा रथी में या वीद्यार्थी में गुरू उसको शिक्षा देना नहीं शुरू करते थे तो यह वह जानना चाहते थे कि इसको आखिर आता कितना है और ये क्या जानना चाहता है तो इसी को शब्द दिया जाता है संस्क्रिट में जिग्यासा जानने की इच्छा जिसमें है भाव को जिग्यासा कहते हैं इसी तरह से और भी शब्द आपने सुने होंगे जैसे पीने की इच्छा को हम प्यास को प्रिपासा मुक्ष की इच्छा को मुक्षा तो जो भी इच्छा के साथ क्रिया होती है उसको यह इस तरह का सन प्रते लगाते हैं तो जिग्यासा शब्द में ज्याधातु है उसमें है जानने की इच्छा है की नहीं यह गुरू जी को यह जानना होता है हमारे शास्त्र या वेद के अध्यान की तभी बात शुरू होती है मतलब वो कैसे कैसे जानेगा जानने की इसमें जी ग्यासा है या नि इसलिए सामाने तोर से या ज्यादा तर जो शिश्या है वो ही पहले बोलेगा और जब वो बोलेगा या प्रश्ण पूछेगा तो जो वो पूछता है उससे गुरू जी को उसके मन का उसके पीछे की प्रश्ट भूमी का उसके अंताकरण की दिमाग की प्रश्ट भूमी की थोड़ा सा अभास मिल जाएगा और ये भी उन्हें आ जाएगा कि इसको आता क्या है ये उनको पता लग जाएगा और जानना क्या चाहता है तो दोनों दो चीसे एक पीछे की एक आगे की एक साथ उनको समझ में आ जाएंगी ऐसा ये सब इसलिए बहुत जरूरी है आजकल चाहे ना भी हो क्योंकि आजकल वो सेटिफिकेट या डिग्री लेकर आ जाते हैं और अगली कक्षा के दाखिले के लिए पहले तो ऐसा नहीं था ना इसलिए जो भी उसके वस्त ग्यान है उससे आगे के ग्यान के लिए यह जाना जरूरी है कि इसको पहले से कितना आता है तो जिग्यासो कुछ इस प्रकार से सोचता है ना अहम्मने सुवे देती नोना निशद से यह है मैं ऐसा समझता हूं कि मैं जानता नहीं हूं लेकिन ऐसा भी निए कि मैं नहीं जानता क्योंकि मैं जानता भी हूं और नहीं भी जानता यानि कि वो जो भी जिग्यासू है उसको ऐसा कुछ है कि उससे थोड़ा तो पता है लेकिन और जानना है उसको यह भ पास जाता है थोड़ा सा इसी बात को कि गहरी चीज है हमारे उपनिशद उनकी बारे में लिखा कि उनकी उनमें तुछ को डूनना इतना सरल नहीं है सत्य की कोज करना वेदार्थ की कोज करना वेद के मंतर है तो वेदार्थ को समझना ये सब सरल नहीं है इसके लिए बहुत इच्छा व्रत्ति वी जरूरत होती है है प्रश्न सी इसका क्या संबंध है जो मैंने बताया कि प्रश्न करेगा तो प्रश्न से इसका संबंध है हमने देखा है कि कोई भी बड़े से बड़ा अविश्कार होगी जिग्यासा मुलग होता है पहले जिग्यासा होगी तब ही उसका विष्टार होगा अभी जैसे हम करोना का प्रसंग विमारी का प्रसंग ले सकते हैं वेक्सिन की कोज क्यों हो रही है क्योंकि उसके अगर वो गूर तब ही कर पाएगा और बच्चे को हमने छोटे देखा है कि वो बोलने की, पकडने की, जानने की, यह सब इच्छा करता है इच्छा के इस तरव अलग-अलग हैं इसमें हम ज़्यादर समय नहीं लगाते है आप सब लोग जानते हैं वो शांत भी नहीं होता है उसको जानते है वो सुनने के लिए भी तयार होता है, अगर इच्छा जानने के लिए सन्नद नहीं होगा, बहुत बार क्लास में बहुत से बचे देखना सुनना नहीं चाह रहे हैं, जवरदस्ती बैठे हुएं, तो फिर वो जानना क्या चाहेगा, कौन है, क्या है, कब है, कहां से है, क्यों ह हिस्से होते हैं, जिग्यासा से तुरंथ दो तथे प्रकट होते हैं, जिनका थोड़ी संकेत अभी मैं दे चुकी हूं, कि प्रश्न करता की मानसिक दशा क्या है, मतला, how much he knows, उसकी knowledge कितनी है, क्या background है उसकी, और अब वो जिनके वैस आया है, उनसे क्या जानना चाहता है, यानि, what is the subject of his question, what is, what he wants to know, what he knows and what he wants to know, ये दोनों बाते हैं, प्रश्न के द्वारा ही पता लग जाते हैं, वारता लापका इसलिए बहुत महत्व है, इसके लिए व्यादिक विदी में शर्तें भी है, शिक्षक इसके बिना शुरू ही नहीं करेगा, पढ़ाना शुरू ही नहीं करेगा, आज की तरह नहीं है कि अपने तरफ से बोलना शुरू कर दिया, उपदेश देना शुरू कर दिया, तभी तो ये शायद बनाया है, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, तो अपने तरफ से बताने का कोई मतलब नहीं है, अमारे व्यादिक रिशी कहते हैं, भी बोल रही हूं, गीता में भी यही हो रहा है, श्री कृष्ण के आगे एक अध्याय पूरा, आधा तो कम से कम, अर्जुन बोली चुके हैं, और आगे के भी आठ नौ इस लोग बोल चुके हैं, मैं ऐसा हो रहा हूं, मुझे यह हो रहा है, मुझे पसीने आ रहा है, मैं नहीं करूंगा, तब भी कृष्ण कुछ नहीं बोल रहा है, जब तक उन्होंने यह जानने के लिए बहुत ही चुके है, जब उसने का श्रणम में हूं, बताओ, बताओ, तब उन्होंने बताना प्रारम किया, तो वहां पर भी तत्व ज्यान है, क्योंकि बहुत गहरा ज्य जाने, तो इसलिए जब भी वो टीचर के पास जाएगा, आचारी के पास जाएगा, तो बोलेगा भी वही, तो एक तो प्रश्न भी वही शुरू करेगा, बारताला भी वही शुरू करेगा, और उसके पास भी वही जाएगा, इसके भी नियम बने हुमें, बहुत से आप ऐ कि आप इसमें सोच रहे होंगे कि इसका मतला आचारे में योगिता की जरूरत है तो हाँ है वो अभी आगे उसकी बात भी हम परी ले ये जानने की इच्छा होगी किसे इसका अर्थ क्या निकल रहा है इसका अर्थ ये निकल रहा है कि जो कुछ जानता और कुछ और जानना चाहता है यानि कि जो अग्यानी है उसको तो नहीं होगी मतलब बिल्कुल जो बिल्कुल भी तो ग्यानि है जो आगगे से अडरा है उसमें इच्छा नहीं हो और जो ग्यानि है उसे जो सब कुछ जानता है पूरा आछे से जानता है उसे भी नहीं होगी इसलिए पीछे हमने कहा जो थोड़ा जानता और थोड़ा नहीं जानता जो ऐसा सोचता है कि मैं शायद जानता भी हूँ और नहीं भी जानता हूँ इसलिए मुझे जानना चाहिए तो अग्यानी को नहीं होगी जिग्यासा ग्यानी को नहीं लाके नहीं होगी जैसे हम लोग आज कल कर रहे हैं डिस्टेंस से नहीं होगी डिस्टेंस तो खेर उसमें रखना पड़ रहा है यहां तो शायद हम बहुत समीप में आ गए हैं अभी इसके द्वारा तो साक्षात होगी प्रत्यक्ष होगी मतलब पास में बैठ कर होगी इसलि जिस चीज के को पढ़ने से समझ में आता है उसको पढ़ना फिर बीच वीच में प्रेशन भी करते चलना और वो गुसा भी नहीं करेंगे जब भी वो प्रेशन करेगा उसको उसका उत्तर देंगे अगर एक बार उनोंने उसे अपना शिश्य मान लिया है और प्रोसेस शिक अगर निकालें तो अग्यान से ज्ञान की और जाना जिसको हम कहते हैं तमसो मा जोतिर गम है पहले मा कहते हैं तमसो मा जोतिर गम है हम अंधेरे में नहीं रोशनी में जाएं कुछ लोग इसका अनुवाद कर देते हैं हम रोशनी में जाएं अंधेरे में नहीं ये गलत अन पहले अज्ञान से हटेंगे तो यह लक्ष्य है अज्ञान को भी जानना पड़ेगा अपने अंदर है क्या अज्ञान और उसको भटाते होगे ज्ञान में जाना में दूसरा बताया गया अप्रेश्रिय मर्श्नियाद ब्रह्म संद्र क्षत्र संद्र होती हैं, चाहे कोई बी किसी भी वर्ग या जाती या देश प्रदेश का हो, प्रम और क्षत्र, ब्रम का अर्थ है, संकषेप में बहुत ली ख्रम्ताक्श्वत्त लुए क्षत्र का आर्थ है, शारिरी ख्रम्ताइब इन दोनों को ही स्री प्राक्थ हो, उवे temper श्रेय्मश्मया, अब हमारा विशेश शुरू ओता है, शात्र की विशेशताइं क्या और आचाय की विशेश्टाइं क्या है? कौन बन सकता है, student? दो उसकी characteristics है उपर लिखी में हैं, जिग्यासु और वेरागिवान. पहले तो जो चीज पढ़ना है उसको जानना है उसके अत्रिक्त जो चीज़ें उनसे निवर्थ होना है ये उपर की उपर के इसी ये मुंड़ा कोक निशद है इसके उपर की पंक्तियों में यही कहा गया है खळक्रत जो है वह प्राप्त होने वाला इसलिए वह निर्वेद को प्राप्त कर लेता मतला सब चीजों से अलग कर लेता है अनंतर वह जानने के लिए गुरु के पास जाता है समितानी हाथ में समिधा लेकर यह सिंबॉलिक है हाथ में समिधा लेकर मतलब बिल्कुफ पका संकल्प करके तन में मना शिव संकल्प अमस्तिस तर से पका निर्णा करके कि अब तो मुझे जानना ही है मुझे इस गुरू के वाद जाना ही है और वो निर्वेत कर अपना पहले वाली सब चीजों से हटता हुआ वेराग करता हुआ उनको छोड़ता हुआ जानने की पर्टिकुलर को एक चीज को जानने की इच्छा से गुरू के पास जाता है और गुरू के दो लक्षन दिये गए श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्टा जो की हाइली जो एड्वांस टीचर उसकी दो करेटरिस्ट है शोत्री और ब्रह्मनिष्ट शोत्री का मतलब है जो शूतियों को जानता है लिटिल नॉलिज नहीं है जिसकी जो सारे समग्र शूति साहित्य को या शूतियों को मंत्रों को उनके अर्थों को समझता है और कि खाली ब्रह्म नहीं होता, ब्रह्मकार्थ भी मंत्र भी होता है, ब्रह्मकार्थ ज्ञान भी होता है, जो यह higher level के ज्ञान की बात हो रही है, तो जिसकी बिलकुल निष्ठा है, बेलकुल dedicated है वो, अपने ज्ञान के प्रती, और जो शुट्टियों को well-versed है, बहुत काई तारी होता है, और वो शिष्ए होता है जिसमें वहरागी और जिग्यासा, अब उनके बास जाएगा, और उनसे कहेगा, कूश्चन करेगा, उनसे गुरु पता लग जाएगा, इसको इतना आता है, इसको यह आगे जानना है, और फिर वो इसको बताएंगे, और कब क पताएंगे, यह नहीं कि एक बार क्लास हो गई, खतम, एक साल में इतना कोर्स का खतम, अब आगे तुम्हें समझाया नहीं है, आप टीचर को मतलब नहीं, नहीं ऐसा नहीं है, इस पश्ट आदेश दिया गया है आचारे को, इस मंत्र को, नीचे के आप लाइनों में आईए, तसमेशा विद्वान उपसंद नायर सम्यक प्रशांत चित्ता है, सम अनविता है, वो जो शम से अनविता है, जो प्रशांत चित्ता है, जो विद्वान उपसंद पास में आया है, उसको वो सम्यक रुप से बताए, जिससे ये न अक्षरम पूर्शम वेद सत्यम, जिससे वो सत्य अक्षर पुरुष को जान जाए, तत्वताह शब्दुप के लिए मैं आपको ये पूरा मंतर इखा के लाई हूँ, तत्वताह, मतलब जो चीज वो समझने आया है, उसको वो 100% पूरा का पूरा गहराई के साथ जान जाए, यहां तक गूरुची को बताना है, जब तक वो पक्खा बताना दे, जब तक उसको सुनाना दे, तब तक उसका क्लास ओवर नहीं होगा, तो ये आचारे-पुक के साथ भी शर्त रखी गई है, तो गूरुचे साथ खाली शर्त हो ऐसा नहीं है, अब हम दूसरे तरफ आते हैं कि यह जो प्रेश्ण पूछे गए उनसे हम कह रहे हैं कि कुछ पता लग जाता है उसको थोड़ा सा दो तीन उदारों से समझते हैं कि कैसे उपर वाला मंत्र तो ऐसे ही बता लिख दिया कि अथर यह अथर्वेत का मुंड़ा को पनिशत है तो ऑसे सबसे पहले ब्रंवा ने अथर्वा को दिया अथर्वा ने भरगवज सत्यवाः ब्रभा को दिया अंगईरस को दिया यह बहुत ही घहरी बाद है जो कि कुछ लोग समझते होंगे कि हमारे हैं जो ज़िशनए क्लेम नहीं कर रहा है वेधों में कि इसने इस ग्यान है आडब के पात कर भी मेला। वन ऐसे को सम्परधायी critically क्याते है। एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में। क्योंकि ज्ञान कोई बना है। स्वेमय भी भ्रह है। डारेक्ट वहीं से आ रहा रहा है। तो इसलिए आपने यहाँ पर भी वही हो रहा है। और हो सकता है उससे पहले भी वह किसी और को कोट करनें, तो खैर, यह जो विद्या थी, मुंड़कुपनिशत की विद्या थी, इस समय अंगीरस के पास पहुच गई थी, जो परावराम थी, बहुत परवित को भी लेती और आवर को भी लेती, उसके उनके पास, उन अंगीरस के पास, जो की आचारे कोटी के आचारे है, एक दिन शौनक महाशाल पहुंचते हैं, महाशालो शौन का, महाशाल जो है यह भी बड़ा एड़ेक्टिव बहुत सोचने वाला है, शाला जो है वो घर को कहते हैं, मकान, बिल्डिंग, तो उनका बहुत बड़ा महल है, बतला बहुत बड़ी या उनका कुल है या उनका गुरू कुल होगा कुछ ऐसा है जो कि भाष्यकारू ने कहा की हजार तक कि वहाँ पर छा wine रह सकते मतलक Is तरह से भी कहते तब भी उन्हें जिग्यासा हो रही है, शौनक है हो, शौनको हावे महाशालो, जिनका बहुत बड़ा है, शौनक, सुपसरना प्रपच, एक वीधी के साथ, जो भी वीधी बताई गई है, वैसे ही, जो हम पीछे करके आएं, वेशान होना चाहिए, जिग्यास होना चाहिए, मन में बिल्कुल करके, वो अंगिरस के पास पहुचते हैं, और उनसे प्रपच, उनसे पूछते हैं, देखिए, प्रश्न उनी को करना है, जो जानने के लिए आया है, और प्रश्न है वो क्या है, वो कहता है, कस्मिन भगवो विज्याते, नीचे छुप रहा है, सर्वमिदम विज्यातम चिण भवती, कस्मिन विज्याते, किसको जान लेन पर इदम सर्वम विज्यातम भवती, यह सब कुछ जान लिया जाता है, प्रश्न भी कोई चोटा मोटा सरल सा प्रश्च नहीं है, एक वचन में वो कह रहा है, कस्मिन भगवो विज्यात, है यह सब कुछ और यह जो सब कुछ को इशारा कर रहा है वो नाना है बहुत है विविद है अगर किसी एक को जान लिया जाएगा तो अब वो एक कौन है यह हमारा प्रेशन है उसके बारे में आप बताएं देखिए जो प्रेशन करता है उसको कितना पता है बहुत बड़ी चीज़ तो उसको अल्रेडी पता है कि एक पोई है जिससे यह अनेक बना है और यह जो बना है यह मल्टिपल ट्राइब का है और यह बना है बना में भी एक बड़ा साइंट्विक रूल होता है साइंस भी वही करती है दर्शन भी वही करता है कि अगर कार से कारी की उत्पत्ती हो रही है तो वो कारी नश्वर होगा ही होगा तो जो भी चीज होती है बनती है वो कारी होती है और वो नश्वर होती है चाहे वो कितने ही रूप दारण करे जैसे यह जगत है यह अगर है कहीं से आया है तो यह नश्ट भी होगा और वो जो जिससे आया है वो उस छात्र को पता है कि वो एक है तो उस एक के बारे में बताएं तो इंडायरेक्ली वो ब्रह्म के बारे में कुश्चन कर रहा है इस विविजगत का कारण एक उस कारण ब्रह्म को विस्तार से जानना चाहते हैं क्यों क्योंकि जैसे कि हम देखते हैं द अगर हम श्रम स्कती हैं दो सबकर है उसको यृऱल स्वर्ण को जैन लो तो स्वर्ण की आभुश्नों की जो बी तरीका साइन्स है जानी जा सकती है ऐसे मिट्टी के उदारण बीद्द देते हैं मार की दुकानप्याने चर्रे की चीज़ेने सुराही घड़ी घंबंध्यादी लेकिन सबकी प्रक्रिती सबके बारे में हम समझ डान funky हो समझ जास不好 तो जो है उसको अगर हम जान जाते तो अपना कार्य को जान जाते तो वो जो कारण इतना गंभीर परम कारण एक कम है तो एक तक नासदी में भी आप देखिए एक का गया तप सस्तन महिमा अजायत एकम वो एक उत्पन हुआ सबसे बहले वो तपस की महिमा से स्वहम से हो गया क्योंकि वो तो किसी से हो नहीं रहा है वो तो कारण नहीं है वो एकमात्र कारण है स्वहम से हो रहा है तो हम उसी को एपसलूट इनर्जी या एपसलूट पावर या ब्रह्म हो या कुछ भी नाम से कहते हैं उससे यह अनेक बन रहा है और वो स्वहम में है स्वहम से है तो उस इसके बारे में वो प्रश्न कर रहे हैं तो इतनी सारी चीजें वो जानने वाले हैं शौनक और अब अंगिरस को उसके आगे बताना है तो ये एक ही प्रश्न से इतनी सारी बातें खुलती हैं इसी तरह से कठोप निशद जिस वर थोड़े दिन पहले यहां पर व्याख्यान भी हो रहा था डॉक्टर उर्मिल रुस्तगी जी का उसमें तीन वरों की मांगे गए नचकेता के द्वारा यमाचारे से और दो वर्दान जब हो जाते हैं वो सहर्ष दे देते हैं उसके बास तीसरे वर्दान में वो एक प्रश्न पूछते हैं जो की प्रथम का 20 नंबर का है मतला किताब अभी बहुत सारी बची हुई है अभी 20 श्लोक तक महचे और वहां 20 में मंत्र में वो यह प्रश्न रखता है अब देखिए इस प्रश्न से यमाचारे अल्रेडी दो वर्दान दे चुके उसका बालक का उसको मानसिक अवस्था उसकी बादिक अवस्था का उ ही, जब उसने प्रश्न किया यह है यह 16 अस्तित सोोघा कि इतथ विध्याम अनुशिश्टस्त व्याहम व्राणामेश वरसर्तियाहम तीसरा वर मेरा यह है कि जब मनुश्य लोख में यह विश्ची कित्सा होती रहती है यह संद्दे होता रहता है कि वो है कि वो नहीं है मतलब मरने के बाद आत्मा रहता है कि आत्मा भी शरीर के साथ खतम हो जाता है अस्ती नास्ती ये बना रहता है संदे दो तरह के लोग है वहाँ पर जो कुछ कहते हैं अस्ती कुछ कहते हैं नास्ती तो आप जरह क्रपा करके मुझे इसके बारे में बता है, यानि कि उसको बहुत कुछ पता है, काफी कुछ पता है, दोनों मतों का भी पता है खुद, शायद उसे थोड़ा अस्ति वाला भी पता है, क्योंकि वो अपने पिताजी को बोल के अभी आया था, इस शर्षे के समान फसलें जैसे कट्टे उग होते हैं, दुबारा से मनुष, पाप चिंता ना करें जादा, मैं वापस आ सकता हूँ, तो इस तरह से वो क्या हुआ है उसने, लेकिन फिर भी, क्योंकि प्रत्वी पर संदे है, तो मैं ये प्रश्न करना चाहिए, आपको इसके आगी की कता याद होगी, कि वो बहुत सारे प्रलोभन देते हैं, फिर भी वो नहीं मानता है, और अंतता वो यहां तक प्रलोभन देते हैं, जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग सा है, कि तुम जितना चाहोगे उतना जीलोगे, ये मैं तुम्हें वर दे सकता हूँ, तो वो कहता है कि ये तो इन्होंने कहानी न, अपने म तो इस पर वो बालक उत्तर देता है कि आप, यहां मैं आगया, आपसे मेरी दोस्ती हो गई, तो जितना चाहूँगा, उतना तो मैं जीलोगा, अप उतनी तो आपकी, आपसे मिलने का फल मिली जाएगा, तो मैं उसके लिए वर्दान अपना क्यों खर्च करूँ, इसलिए म तो जब उन्हें पूरा विश्वास हो जाता है, तब वो उसको बताने के लिए राजी होते हैं, और इसी तरह से गुरू जी का भी परिक्षा हो रही है, गुरू जी की भी बालक परिक्षा कर चुका है, इसलिए वो भी उन्ही को आचार मानने को त्यार है, जब वो कहते है कि दूसरे किसी से पूछ लेना देवता से, तो वो कहता है, और किसी से पूछेंगे, तुम ही तो अन्ता को, सबका अंत करने वाले तुम हो, तुम से बहतर कौन और बता सकता है, तो आप ही हमें बताएंगे, हम आप से ही पूछेंगे, और यही प्रश्न पूछेंगे, तो यह ज़िग्याँ सा जिसको हम लोग कह रहे थे और जिसको प्रश्ण के द्वारा, एक प्रश्ण के द्वारा ही कितना उसको आतां क्या चाहता है वो जानना, इस पेष्ट हो रहा है. तीसरा जो है वो के नोपनिशत से ले सकते हैं उसमें भी पहला प्रश्ण से ही शुरू हो रहा है हमारे ज्यादा तर जहां भी गंभीर विश्य हैं जैसे गीता मैंने बताया के नोपनिशत आप नासदिये ले लो आप हिरनिगर्व सुप्त ले लो सब जगे इस तरह से कुछता है पहला मान आपकी स्क्रीन चलीगे उप्रिन इस प्रिन में देख रही है है अच्छा तो क्यासे बंकर दें ने धर्मा मैंडम जी ने प्रेजेंटेशन कर रखायं वो इस्टप प्रेजेंटेशन जिन द्रमा मैंडम कर दें तो सभी हो जाएगा मेरे में तो नहीं हा रहा है अच्छा आप हुआ ठीक आप फिर जैसे पढ़ा रही ते इसे पढ़ाई है पढ़ाई देख रहा है आपको आपका अपकी शेरिंग बंद हो गई वो मैंने उसी को क्लिक कर दिया ना क्या था था दो था दो प्रेजन नहुं पर दे आप कौंसी स्लाइड थी प्रेशन अधा यह वाला था कैसे दो आपको ऐसी दिखाते हैं यह वाले दिखते हैं आपको तब नहीं शेर शेरिंग आफ्सन बंद है तो उसे फिर दाजी एक पर दुबारा से स्टेप्स बता दो इनको प्रेजेंट नाओ शेरिंग और यह सब एक पर क्रिप्या करके इंसेर्ट में जाके श्लाइड शो लगा हुआ है नहीं पर प्रेजन नाम पर आजाए फिर दुबार सुरू से अच्छा ठीक है इंटारी स्क्रीन हो गया हां जी और इसके बाद एक स्क्रीन आए गी इसके सेंटर पे क्लिक करके शेरिंग अफ्सन सूस करिए टाइम खराब हो रहा है इसी ने को कर दिया ना इसा कैंसिल करने को कहा रहा है वो तो स्टॉप शेरिंग कहीं अफ्सन दिख रहा है दिखिए आपको जो मिनिमाई जो जो रख हैं फाइलें उस पर क्लिक करके देखिए नहीं समझा रहा है पीपीटी को क्या करूँ छोटा करके कर लेती हूँ हाँ मैं तो दिखाई नहीं पड़ रहा है हम क्या बता है तो ऐसे ही अभी समय समप्त की और है तो आप प्र इंटार फिर शेयर किया अब फिर नीचे आपको आपकी फाइल दिखेए है हाँ देख रही है उस पर क्लिक करें हम अब शेयरिंग तो नहीं हो रही है कर आप शेयरिंग करना पड़ेगा पहले वह फाइल नीचे पड़िए करूंस को नीचे देखिए कुछ फाइल मिनिमाइज है आपकी फाइल तो उपर आगए छोटे होके लेकिन वो शेयरिंग अप्शन में स्टफ शेयरिंग कहीं देख रही है देखिए एक शेयर दिख रहा है शेयर तो दिख रहा है उसको करें के आप्शन पर क्विट करें वो कह रहा है और टो शेयर इन्वाइट प्यूपल वो नहीं है फिर अब इसको छोड़ दीजिए बाकि इसका सारांस अपले लिजिएगा ठीक है आप इसकी पीपीटी फाइल मुल्दी कि इसका पुरा का पुरज जो आपने बना रख़् अब सुबहुमें डाल देना करें करके कर दो दो कर दो कि अभी के मैं अगे अपने हाप करते हूं यह नोप निशद जो है अभी मैं दिख रही हूं कि नहीं अजी विल्कुर अच्छा यह आप मैं आप वहां से निकल के हम दूसरे साहितिक परंपरा में आते हैं तो वहां पर भी हम यह देखते हैं यह थोड़ा सा रूप बदल जाता है जिसको हम समवात कह सकते हैं चर्चा परिचर्चा कुष्णिंग इस तरह से दूसरे रूपों में हमें दिखाई देता है और आपने को मैंने बताया हिरनगर में कस्मई देवा है हविशावी धेम फ शैली भी एक चलती है सबसे इसका अच्छा उदारण समवात का या डायलोग जो है उसका या डिबेट भी कह सकते हैं आर्गिमेंटेशन भी कह सकते हैं उसका उदारण गारगी और यागिवल का जो समवाद है ब्रहदार रिनेक में उसको माना जाता है निरुक्त में भी हमें ये दिखाई देता है निरुक्त में जब देवता लोग रिशी जाने लगते हैं डिपार्टिंग फॉम्दा अर्थ तो लोग उनसे कहते हैं कि हमें अब अर्थ कौन बताएगा आप ही तो दृष्टा है तो आप चले जाएंगे तो हमें अर्थ कौन बताएगा, तो वो लोग कहते हैं कि कोई चिंता की बात नहीं है, आज के बाद तरकम रिशिम प्रेच, तरकम की समझ करेंगे, विमर्ष करेंगे, चिंतन करेंगे, जो जैसे अभी हम लोग बैठके यहां पर कर रहे हैं, डिबेट करेंगे, बातचीत करेंगे, इसी से अर्थ तक पहुँचने का प्रयास करना तो इस तरह से समवाद शैल को या चर्चा को विमर्श करने को बहुत महत्तों दिया गया है दर्शन में तो ये हमें दिखाई देता है गीता का मैंने उदाहरन आपको बताया उसके अंदर भी भगवान कृष्ण कहते हैं परिप्रश्णे न सेवया प्रश्ण करो उसके उपर प्रश्ण करो और जब तक तक तुमारी जिग्यासा शांत न हो जाए अगर एक बार आचारे ने तुम्हें अपने अधिकार में ले लिया तो जब तक उनका उनसे तुम्हें वो समझ में ना जाए उनको छोड़ना मत और आईए, देखते हैं, दर्शन में, दर्शन में आईए, आप मिमानसा दर्शन का प्रतम सूत्र आपको ध्यान होगा, अथा तो धर्म जिग्यासा, वो स्टार्टिंग हो रही है, धर्म की अब जिग्यासा करते हैं, अब यह जो अथ लिखा है, अथ धर्म जिग्यासा, धर की इच्छा करते हैं और इसी तरह से हमारा जो वेदानतर दर्शन उसका प्रथम सूत्र है अहां लेकिन हैं तो हमें यह सब आ रहा है कि जब इसा मतलब वह यह कह रहा है कि कुछ तो है जो पहले से जान रहा है, जब हो कहते है है अब करते हैं, तो अब का मतलब है कुछ हो चुका, उसके बाद अब करते हैं, और क्या करते हैं, वो आगे हैं, तो मेरे कहणने का मतलब हुआ कि Jigyasar जो शब्द है, यह था तो धर्म जिग्यासा था तो कर्म जिग्यासा ये दोनों तरफ लाइट थेक रहा है पीछे का भी और आगे का भी बिफोर और आफ्टर बोथ साइड्स थ्रोज लाइट इस वर्ड इस वर्ड इस वेरी इंपॉर्टेंट की मतलग कंडिशन है कि ये करके आए हुए हो तो और भी रूपों में हम विस्तार से देख सकते हैं और एक जागेवल की स्मृति का कोटेशन है जो यहां थोड़ा-थोड़ा मैं देख पा रही हूं वो इस्मृति कहती है कि इन-इन से आर्गुमेंटेशन नहीं करना है इन-किन से आर्गुमेंटेशन नहीं करना है पै विवाहित इस्त्रियों से नहीं करना है, इनलॉज से नहीं करना है, ओल्ड मेन और वो भी लिखा है अबव 70, जो सत्र से उपर हो चुके विज्ञानेश्च्वर हैं जिनको उन्होंने टर्म दिया, तो उनसे भी बहस नहीं करनी, चाइल्ड से नहीं करनी, बच्चे से नहीं क कहेंगे कि हमने जो ये वेदों की शिक्षान, वेदों में जो शिक्षान की लिए जिग्यासा तत्यों बताया गया, इसके आधार पर ही जदातर आचारे निगुरू को बताया, और हमें एक भी ऐसा उदारन नहीं मिलता, जहां पर ये हुआ हो कि लड़का निका, उसको पूरे साल क्लास में बैठा, ऐसा कोई भी नहीं निकला, कोई भी उदारन नहीं मिलता, जो असफल हो, यानि वीदी जो है, वो सरुथा सार्थक है, क्योंकि टेस्ट करके उसको एडमिट किया जा रहा है, तो अन्तिम मेरा बाकी यही होगा कि आज भी हम लोग शिक्षा सब सबको मिले, यह तो बहुत कहते हैं, सबको शिक्षा मिले, सर्व शिक्षा हो, लेकिन अगर वो रूची नहीं होती, तो नहीं बच्छे पढ़ते, छोड़ भी देते हैं, तो इसलिए सबको जड़ा महनत करने चाहिए, कि उसमें शिक्षा पाने की जिग्यासा उत्पन करे, वो पढ़ना चाहे पहले यह भावना यह इच्चा उत्पन करे, और यह घर वाले माता पिता भी कर सकते हैं, और भी लोग कर सकते हैं, तो एक बार उसमें जानने की इच्छा पढ़ने की इच्छा हो जाएगी, फिर वो शिक्षा सरलता से प्राप करेगा, तो यहां पर करके समू में, जी ठीक है, ठीक है, इसके 26 लाइड्स है, 26 अथा इसलेड्स, मैडम जी आपका म्यूट है, खुलना पड़ेगा, माइक म्यूट है, मतलब आवाज नहीं आ रही थी, मैडम जी, अच्छा मुझे लगा मेरा, नहीं बहुत बढ़िया शेशी जी, बहुत किया प्रेजेट किया आपने, धन्यवाद, मैं अनुरादा बोल रही हूँ, हाँ, पता लग जया, बहुत अच्छा लगा, उर्मिल मैडम जी का म्यूट है, म्यूट है मैडम, उर्मिल मैडम म्यूट, उर्मिल मैडम तो एक्जिट करनी लगती है, हाँ, डॉक्टर शेशी जी को हमने सुना, और जिस तरह जिग्यासा पर उन्होंने व्याख्यान दिया, बहुत ही लुभावना था, और हमें बांधे रखा, कुछ एक टेक्निकल डिफिकल्टीज आई, पर उस पर ध्यान देने की आवश्यक्ता नहीं है, सबसे बड़िया बात है कि बादिक शम्ता अर्शारिरिक शम्ता, जो ब्रहम और शत्र का जो स्वरूप बताया, यम ने जब ये नची के ताहिम के पास जाता है, तो वो कहता है, ब्रहम और शत्र, है यम तेरे दौनों ओधन है, या Нि सारे तो तुने समेटके रखा हुआ है, तुम तो तुमारे ओधन है, जब तक ब ग्यान इसका देना है ब्रह्म का भी और शत्र का भी तो ये बहुत ही स्टुखद वातावरन में हुआ है इसमें कोई शक नहीं नची केता के उधारन से ये तो सपष्ट होता है कि विशेश ग्यान को प्राप्त करने के लिए पहले एक परिक्षा है और आज कल हम देखते हैं क कि एंट्रेंस एक्जाम जो दिये जाते हैं वो इसी का स्वरूप है कि हम जानना चाहते हैं एंट्रेंस एक्जाम के माद्यम से कि बच्चे में आगे जाने की उस विशे को सीखने की कितनी शमता है अगर शमता है तो वो उस एक्जाम को पास कर लेगा अगर शमता नहीं है तो कहीं न कहीं उसके मस्दिश की रुकावट जो है, वो सामने आ जाईगी, तो इस तरह हम देखते हैं कि ज्ञान जो है, वो शुरूती परंपरा से शुरू हुआ, शुरूती और स्मृती के माध्यम से आया, लेखन में आया, और ज्ञान आज हमें, ज्ञान की पद्धती ज शिक्षन तरीकों से मिलते हैं, मैं शेशी जी की आभारी हूँ, शायद हम सभी शेशी जी के आभारी हैं, के इतने सुन्दर शब्दों में, इतने कठिन सब्जेक्ट को, विशे को, आपने हमारे सामने प्रस्तूत किया, और मुझे नहीं पता कि हम कोश्चन पूछ सकते है या नहीं, इसमें, मुझे दाश जी बताएं, तो मैं प्रशन के लिए आमंतरित करूँ, अगर समय भी हो तो, प्रशनों की शैली परी तो, नहीं तो प्रशन हो सकते हैं ना, इसमें भी, वो बन, लिरने आचार जी लेंगे, समय तो हो जुगा है, लेकिन ऐसा करते हैं, जि तो आप रखें, आप किसी का कोई विशेश प्रशन हो, जिग्यासा हो, तो डॉक्टर शैशी जी से पूछ सकता है, एक और दो प्रशन बस अधिक से अधिक, क्योंकि समय भी, हमें समय का भी ध्यान रखना है, समय को पार सवाचे तक तो खतम करना ही है, हमें, मेरा एक प्रशन है, जिग्यासा को थोड़ा जोड़ दीजिए, लाकि अध्यात्म प्रिपासु लोग हैं, तो जिग्यासा अध्यात्म की पहली सिड़ी है, तो इसको थोड़ा स्पस्टि करना है, मैं इसमें एक प्रशन और भी जोड़ना चाहता हूं, शेशी जी से, यह हमारे यहां वर्ण व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था के अंतरगत ही यह तेह किया गया था कि शूद्र वर्ण हम केवल उसी को कहेंगे, कि जिसके अंदर ना जानने की जिग्यासा है, ना अक्षमता है समझने की, तो क्या वास्तों में वर्ण का जो वर्गी करन उस समय ह होता था तो हमारे गुरुओं के पास यही एक मांदन्ड भी होता था क्या कि वोड़ा वैसा कोश्चन है क्यों कि मैं तो मानती हूं कि वर्ण व्यवस्था का कुछ और ही स्वरूप है वेदों में जातीगत तो है नी बिल्कुल भी हो तो बहुत जातीगे रूप में वर्ण में वस्थाका बिलकुल अलगी मतलब है गूण कर्म से मतलब है गूण कर्म और बाद में जातीगत다 में भी उसमें भी उसमें प्रशकिया गया है कि जिसका यह कम है या कि आये जो करता है वहां भी बुद्धी चुछिए छारीरिक्षरम के लिए भी बुद्धी चाहिए भुद्धी कि संबंध नहीं है कर्म से सब्धूद और उसके नहीं से गुणों से संब्धिए और बहुत जो गुण वो पैत्रिक भी आ रहे हैं, आतावरन से भी आ रहे हैं, अब कैसे होगा, इस आइकोलोजिकल है, जब बहुत समय तक वही गुण, वही कर्म एक घर में घराने में चलते रहे, हो सकता है, लोगों ने फिर बोलना शुरू कर दिया हो कि ये ये चत्री है, ये चत्री है, अब अ आता है, बट वो जाती रस्ता अलग है, और व्यादिक वर्ण रस्ता तो बिल्कुल अलग ही है, वर्ण आश्रम भी कह सकते हैं, आश्रम भी बूसर्थ का आश्रम वहां कहां दिख रहा है, शेशी जी, आपने जो पहला मंत्र कोट किया था, कि ब्रहमन जो है, समित प्राण नहीं ही, शिक्षा के लिए जाए, तो वहां, ब्रहमन शवदाया है, तो आप कैसे चलती है, कि वहां नहीं थी वहां पर क्वर्ण विवस्टा था, मैं नहीं मान रहे ही, ब्रामर कज हाँ है, लो ब्रहमन का प्लुनिया है, जो ग्यान का इक्श्थिक है, ग्यान को legally dubbed कि रह विद्यार्ति हो जासे बनकी मेरे ख्याल से तो जब यह मनुश्रति अब स्वेर्शा लाइध पार्ठी जो फिर पढ़ रहा है वह तो हो नि하 प्रेशन किया गया है ना उसमें यह है कि निरक शर्ता थी या शिक्षा नहीं थी मनु के समय से पहले कुछ शिक्षा का अभाव रहा था तो मनु ने हर व्यक्ति को शिक्षा के लिए आमंत्रित किया है उसने कहा है कि 24 वर्ष का मैं समय देता हूं तुम गुरुकुल आओ और अध्यन करो और जो नहीं आएगा 24 वर्ष तक तो वो शु प्रश्ट में इसलिए कहा है बद्ध्यान शूद्रो अजायत के तुम मतलब इतना नीचा फिर गये ओ इतना नीचा मैं परों को आगे अनुरादा कुछ पूछ रहे थे हैं जी मैं ये पूछना चाहती हूं शेशी जी जो भी आदाश जी जो भी जवाब दें कि जैसे हम सुनते हैं कि जिग्यासु कई टाइप के हैं तो वेदों में इसके मंत्र इसकी पुष्टी करते हैं या नहीं जैसे कि एक तो होते है जिग्यासु की वो ग्यान की पिपासा लेकर आते हैं कि हमें ये बात जाननी है और वो उसकता से सुनते भी हैं समझने की कोशिश भी करते हैं दूसरे जिग्यासु उस टैप के होते हैं जो कि अपना ग्यान दिखाने के लिए आते हैं कि मेरे को कितनी नॉलिज है वो अपन कि अपनी नौलिज बताते हैं तीसरे होते हैं जो गुरू की नौलिज टेस्ट करने के लिए आते हैं कि इनको कुछ आता भी है या.. बचले में जघ्याने के लिए जो आता है आपने और नहीं आद्यात्म में समझदारी का उच्छ कोटु का ग्यान फूटी-मोटी बात जानने के लिए वहां भी च्छोटी बात जानने के लिए इसको जानने के लिए यह जो शूत्र और यह ब्रामन वाला है यह बहुत मेरे अपने आपने बहुत टियर है अपने को मुझे बहुत प्लियर है और ये दोगों ने इतना इस्मृति नहीं है दूसरी स्मृतियामी है और जब ये इस कुरू होता है तो 35 स्मृतिया है 35 लोगों के अपने अपने प्रिष्टिकों है अपने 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 तरेके अपने अपने मत्वे रहा है तो ये वेध में तो बिंपुल भी जाती कोई मतलब ही नहीं है ब्रह्मन को अर्थ hormones करंने इन उलीड हो जाए नहीं भूता है। नहीं नहीं है तो यह तो मनु में भी जब ब्राह्मन का वो बताते हैं कि कर्म, अध्यान, अध्यापन, यजन, याजन याजन यह ही बताते हैं आठ तरह के कर्म बताते हैं है और क्या, अच्छा एक और आपको जानोगा जो शुल्ट को खाया जाता था बीयो में, तो उसमें आता था ब्रामण पर टेक्स मत लगाओ, तो वहां पर क्या एक्स्क्रेन करोगा, जाती का ब्रामण उसको टेक्स मत लगाओ, तो मैंने सब जगे यह लिखा वेद पाथी शोत स्री इवरामण, जो वेद को पढ़ा रहा है, वो पहले उसकार कर रहा है, इसलिए उस पर टेक्स मत लगाओ, वो टेक्स तो इसलिए नहीं कि वो गरीब है, तो यह बात है, इस तरह से, विचारे शुद्र को ब्रावास का दंड भी नहीं आता है, वो कर्म जो कर रहा है, अ हम पैर भी तो नहीं छोड़ेंगे, हम सिर भी नहीं छोड़ेंगे, हम पैर भी नहीं छोड़ेंगे, हम चारों आंगों को बरावर में है तो देंगे, बिलकुल, शाषी जी, एक हासे वाला एक विचार मेरे मन में है, अगर आग्या हो तो बोलू, बोली है, एक मां हमारी य ने आपके वारे में बोला ना बहुत लुभावने डंग से बताया है तो इसके उपर यह कहना जो हूँआ आपको भी हम क्या जकते हैं कि मंतरों का अर्थ तड़का लगागे करने वाली चाची मंतरों का तड़का लगाके अर्थ करने वाली चाची इस तरह से उप्मा नहीं दीजिए प्लीज मने पहली मने पहली कहा कि मैं जिर्फ वास्ट करते हैं आज बढ़ी आप पर करन रहा और विश्ट हुआ सभी को नमश्कार मैं बुस्ताखी के लिए माफी चाहूंगी साड़े चार से साड़े पांच योग की कक्षा होती है मैं वेस इंस्तान में लिंक भेजती हूं और जो भी योग करना चाहें योग हमारे लाइफ स्टाइल के लिए बहुत जरूरी है और बीच बीच में अपना वो पीटी अपना पीपीटी अपना पीपीटी अच धन्यवाद जी हमें मिलें तो हम बेच दो देंगे आपको निए पीपीटी शैद पढ़ने में नहीं आता पीडिएफ फाइल यादा उचित रहेगी देख लेंगे जैसी बेवस्ता होगी मैं आप आप दोनों में से किसी को बेजूंगे आप बदल देना पीडिएफ में कर देंगे ठीक है शांतिपाठ दाश्जी आ करते हैं और इससे पुर्व एक सुचना में देता हूं कि कल प्रफेसर दिनेश्चंद्र सास्त्री जी हरिद्वार के वेद विवाग के डीन है उनका व्याख्यान होगा उनका बढ़िया ही रोचग विशे है वेदों में मांसाहार और पसुहिंसा बजाद साब बैठे मंत्र मिलेंगे जिसमें पसुहत्या की बात हुई है मांसाहार की बात हुई है एक मंत्र तो ऐसे मिलता है कि पांच बैलों को हिंद्र ने पका करके खा लिया तो उनकी समिश्या होगी और प्रबुद्ध विद्वान है मने जाते हैं जो वेद विवाग के डीन है तो उनको स सुनेंगे समय यही रखेंगे आज थोड़ा समय में अंतराल हुआ उसके लिए एक्ष्यमा प्रार्थी हैं लेकिन हैं विद्वानों के गान में आप रहे उनके सानिध्या में रहें यह सबसे बहुत बड़ी उपलब दिये आए सांतिपाथ करते हैं कल की व्याख्यान की प्र सांतिरोषधया शांति इवानस्पदाया सांतिर विचेवति भाहा शांतिर ब्रहम शांतिव हर नवम् शांतिव हर व्युझ्ण इव शांतिरे व सांतिः्सा वर शान्थी रे ले ले ए ओधिक अभिवादन सभीको रप्रेम नमस्ते आज बढ़िया उपस्थिति रही सफलता करेंचे से ओम आप त्वस्ता और निरोग रही है फिर काल मिलते हैं एई समय है पांच से पूनल मिलामा